Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number 42 subject maths class ninth हमारी डेट 22 ऑफ अक्टूबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट में जो हमारा चैप्टर नंबर वन है नंबर सिस्टम, उसकी हम रिवीजन करेंगे, ठीक है। जो worksheet number one two three C three है उसकी ये रिवीजन है। तो उस पहले कुछ एमसीक्यूज है और फिर कुछ क्वेश्चन है, छोटे छोटे हैं, फिर उनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आपको इन चार ऑप्शंस में से एक जो सही है वो चूज करना है। तो decimal expansion of irrational numbers is irrational numbers जो होते हैं, रेशनल नंबर क्या होते हैं जिनको हम पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं लिख सकते, वो इरेशनल नंबर होते हैं। तो उनका डेसिमल एक्सपेंशन कैसा होता है, टर्मिनेटिंग एंड रिकरिंग, ठीक है, non terminating recurring, non terminating and non recurring, या फिर नन ऑफ दीज, ठीक है। तो देखो आपको पता है जो इरेशनल नंबर्स है ना तो वो टर्मिनेट ही होते, ठीक है, लेकिन अगर मान लो टर्मिनेट नहीं होते लेकिन रिपीट हो जाते हैं तो वो रेशनल नंबर होते हैं, लेकिन ना ही टर्मिनेट होते ना ही रिपीट होते, तो वो ऐसे नंबर्स क्या होते हैं, इरेशनल नंबर है। तो जो हमारा सी पार्ट है ना, non terminating and non recurring, non recurring मतलब बार बार आना, बार बार अकर होना, रिपीट होना, ठीक है। तो ना तो ये टर्मिनेट होते हैं, कभी बंद होते हैं, और ना कभी ये रिपीट होते हैं, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट है there are dash rational numbers between two rational numbers. दो कितने रेशनल नंबर्स होते हैं दो रेशनल नंबर्स के बीच में, जैसे टू और थ्री ही है, इनके बीच में कितने रेशनल नंबर्स हैं, इनके बीच में देखो बहुत सारे हो सकते हैं, two point one, two point two, two point three, और इनके बाद भी two point one one, two point one two, बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है, अनलिमिटेड हो सकते हैं। तो आपके पास ऑप्शंस क्या क्या हैं, वन, टू, इन्फानाइट या फिर नन। तो देखो अभी अभी एक मिनट, ये ऊपर वाले का आंसर है। तो अभी अभी हमने किया कि बहुत सारे होते हैं, ठीक है ना, तो इन्फानाइट होंगे, ठीक है। दो रेशनल नंबर्स के बीच में बहुत सारे रेशनल नंबर्स होते हैं, तो क्या लिखेंगे हम, इन्फानाइट हमारा आंसर होगा। So third option will be correct. Clear. Next is decimal expansion of twenty two by seven. Twenty two by seven जो हम यूज करते हैं, है ना, किस में यूज करते हैं हम, जो आपकी पाई है, पाई के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। 21 आता है थ्री पे, ये हमें पता है थ्री पॉइंट वन फोर आता है, ठीक है। तो यहाँ से जब आप इसको सॉल्व करोगे ना, ठीक है, जब आप इसको आगे आगे तक सॉल्व करते जाओगे तो ये आपका इस तरीके से आंसर आएगा। उसके बाद फिर से ये रिपीट होना स्टार्ट कर देगा वन फोर टू एट इस तरीके से। तो ये आपका जो है ना one four two eight five seven ये रिपीट होगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका, जो थर्ड ऑप्शन है decimal expansion of twenty two by seven is, first option में क्या है, देखो बार नहीं है, ठीक है, बार नहीं है, लेकिन ये रिपीट होता है, ये नहीं हो सकता। सेकंड में भी बार नहीं है, डिजिट्स ही अलग हैं, ठीक है। थर्ड में आपका डिजिट्स भी हमारे मैच हो रहे हैं और ऊपर बार भी है, तो सी ऑप्शन जो है ना ये ये हमारा करेक्ट होगा। डेसिमल एक्सपेंशन क्या होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन का, three point one four two eight five seven bar. Clear हो गए पहले तीनों क्वेश्चन। नेक्स्ट है फोर्थ है हमारे पास zero point one one zero point one one in P by Q form can be written as कैसे लिख सकते हैं हम इसको? ज़ीरो पॉइंट वन वन को कैसे लिख सकते हैं? देखो फोर्थ क्वेश्चन का जो आंसर है वो तो क्या आ जाएगा हमारे पास? वन बाई नाइन आएगा। लेकिन कैसे आएगा ये भी आपको पता होना चाहिए। देखो, ये देखो, यहाँ पे क्या है? ज़ीरो पॉइंट वन था ना? आ, मतलब बार लगा हुआ है इसका मतलब वही है ज़ीरो पॉइंट वन वन वही सेम चीज़ है। तो हमने एक्स को ज़ीरो पॉइंट वन मान लिया इसको मैंने फ़र्स्ट इक्वेशन फिर मैं क्या करूँगी multiply both side by ten दोनों साइड टेन से मल्टीप्लाई कर दूँगी। कैसे पता लगा टेन से मल्टीप्लाई करना जितने डिजिट्स के ऊपर बार है उतने से मल्टीप्लाई करना होता है तो टेन से मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ हिंदी में लिखा हुआ है दोनों तरफ़ दस से गुना करने पर ये मत लिखना ये हिंदी मीडियम के लिए है ठीक है? आपको ये नहीं लिखना। तो दोनों साइड्स टेन से मल्टीप्लाई करने पर इधर क्या आ जाएगा टेन एक्स इधर क्या आ जाएगा zero point one bar into ten करने पर यहाँ वन पॉइंट वन बार आएगा, ठीक है? सो यहाँ से सब्ट्रैक्ट करना है आपको वन फ्रॉम टू। सेकंड में से आप क्या कर दो फ़र्स्ट में से सेकंड को माइनस कर दो। सो टेन एक्स में से टेन एक्स में से आप एक्स माइनस करो, कितना आ जाएगा? नाइन एक्स उसके बाद यहाँ पे वन पॉइंट वन बार में से ज़ीरो पॉइंट वन माइनस करेंगे हमारे पास तो क्या आ जाएगा? वन आएगा, ठीक है? सो यहाँ से एक्स इधर अकेला रह जाएगा, नीचे नाइन नीचे डिवाइड में चला जाएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या आई? वन बाय नाइन यही हमने अभी चूज़ किया था जो हमारा फ़र्स्ट ऑप्शन था, ठीक है? ये हो गया हमारा फोर्थ क्वेश्चन। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा देखते हैं। ये देखो, यहाँ पे हमारा जो फ़र्स्ट ऑप्शन है ना, ये वाला सही होगा, ठीक है? फ़र्स्ट ऑप्शन। आगे है फिफ्थ क्वेश्चन, ये भी इसी तरीके से कर सकते हैं हम आराम से। Zero point three two dash in P by Q form can be written as. कैसे हम इसको पी बाई क्यू फॉर्म में लिख सकते हैं? देखो क्वेश्चन नंबर फाइव है जो, ये है क्वेश्चन फाइव। कैसे करना है? ये ज़ीरो पॉइंट थ्री टू बार है, इसको हम मान लेते हैं एक्स, फर्स्ट इक्वेशन हो गई हमारी। अब दोनों तरफ टेन से मल्टीप्लाई कर दिया, क्यों? क्योंकि बार सिर्फ एक ही डिजिट पे है, तो दोनों तरफ टेन से किया तो इधर बन गया टेन एक्स, तो इधर क्या बन गया थ्री पॉइंट टू बार। ये हो गई सेकंड इक्वेशन। अब मैं फर्स्ट को सेकंड इक्वेशन में से माइनस कर दूंगी, टेन एक्स में से एक्स माइनस करो नाइन एक्स, फिर यहाँ पे थ्री पॉइंट टू बार में से zero point three two minus करो तो क्या आ जाएगा टू पॉइंट नाइन, ठीक है। तो यहाँ पे नाइन है, एक्स के साथ डिवाइड में नीचे आके, सॉरी एक्स के साथ मल्टीप्लाई में नीचे आके डिवाइड में हो जाएगा, और एक जो ये पॉइंट है ये हट जाएगा तो टेन आ गया जीरो नाइन्टी बन गया नीचे, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास ट्वेंटी नाइन बाई नाइन्टी। ये हो जाएगा हमारा आंसर नंबर फिफ्थ, ठीक है। सो देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। सो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन बाई नाइन्टी कौन से ऑप्शन में है? थर्ड ऑप्शन में है, तो थर्ड हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद है सिक्स्थ सेवेंथ क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन रह गए, इनमें एमसीक्यूज नहीं है। तो आपको सिक्स क्वेश्चन में क्या बोला, write rational and irrational number separately in the following. इसमें आपको इरेशनल और रेशनल नंबर्स छांटने हैं, इरेशनल कौन से हैं और रेशनल कौन से हैं, ठीक है। आर लिख देती हूँ मैं रेशनल के सामने और इरेशनल के सामने लिख देती हूँ आई, ठीक है। तो देखो ये है twenty nine point five, twenty nine point three four nine two seven. यहाँ पे देखो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये तो ना तो रिपीट हो रहा है और ना ये बंद हो रहा है, स्टॉप हो रहा है, है ना, डॉट डॉट्स लगी हुई हैं। तो इसका मतलब ये कैसा नंबर है, इरेशनल नंबर्स है। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, इरेशनल नंबर्स, ठीक है, इरेशनल नंबर है ये। नेक्स्ट है root forty two. Root forty two जब तक अंदर पूरा का पूरा कोई स्क्वायर नहीं होता ना अंडर रूट के नीचे कोई, इसका मतलब वो क्या है, स्क्वायर होता है तो वो डायरेक्ट खुल जाता है, अंडर रूट से पीछा छूट जाता है। लेकिन यहाँ पे नहीं है, है ना, यहाँ पे तो ये इसका फोर्टी टू किसी का भी स्क्वायर नहीं है, तो ये कैसा नंबर होगा, इरेशनल नंबर होगा। ये चीज़ तो आप ध्यान में ही रखना, ठीक है, सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है, इरेशनल। एटी एट, एटी एट तो क्या है, एटी एट के नीचे डिवाइड बाई वन लिख के मैं ये क्या कर सकती हूँ, इसको रेशनल। ये कैसा नंबर है, रेशनल नंबर है। फिर है six root eleven, root eleven फिर से स्क्वायर नहीं है इलेवन किसी का भी, तो ये फिर से क्या है, इरेशनल नंबर है। नेक्स्ट है ninety eight point three, ninety eight point three P by Q form में लिख सकते हैं, ये कैसा नंबर है, रेशनल नंबर है। नेक्स्ट है two five six three nine eight, two five six three nine eight, यहाँ पे खत्म हो जाता है, एंड हो जाता है और पॉइंट्स ही तो है सिंपल, तो ये भी क्या है, रेशनल नंबर है, ठीक है ना। बड़ा नंबर देखिए, कंफ्यूज नहीं होना। नेक्स्ट नेक्स्ट है twenty six point seven, twenty six point seven के नीचे या अंडर रूट तो नीचे पॉइंट हटा के टेन तो आ जाएगा लेकिन अंडर रूट नहीं हट पाएगा, तो ये क्या है, ये इरेशनल नंबर है, किसी का स्क्वायर नहीं है, ठीक है, इरेशनल नंबर। नेक्स्ट है रूट टू, रूट टू भी प्राइम नंबर है, कोई किसी का स्क्वायर नहीं है, ये भी क्या है, इरेशनल नंबर है। नेक्स्ट है seven point four four five six seven two four five six seven two, यहाँ पे क्या हो रहा है, ये बार बार ध्यान से देखो, ये क्या हो रहा है, नॉन टर्मिनेटिंग है, खत्म नहीं हो रहा लेकिन रिपीट हो रहा है, ठीक है। Four five six seven two के बाद फिर से four five six seven two आ गया, इसलिए इसको किसके अंदर रखेंगे हम, रैशनल के अंदर रखेंगे, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। अच्छे से आ गया समझ में, बस ये आपको इसमें से रेशनल और इरेशनल छांटने थे, ठीक है। यहाँ से नहीं समझ में आ रहा तो ढंग से नीचे मैंने लिखा हुआ है। तो देखो ये है ना सिक्स्थ क्वेश्चन, ये है आपका आंसर, ठीक है। कौन सा, सिर्फ ये इतना सा। इरेशनल नंबर्स तो ये वाले हैं ऊपर वाले, और नीचे वाले क्या है आपके पास, रेशनल नंबर्स हैं, ठीक है। हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स। आगे बढ़ते हैं last question, question number seven. Question seven क्या है, express zero point zero six in P by Q form, zero point six bar in P by Q form में इसको लिखना है। देखो फर्स्ट पार्ट है जो सेवन्थ का ए का, ये है आपका सेवन्थ का ए पार्ट। क्या बोल रहा है यहाँ पे ये, देखो हमने क्या किया, एक्स मान लिया, let x is equal to जो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स बार था उसको मैंने एक्स मान लिया, ये हो गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे दोनों साइड्स टेन से, क्यों, क्योंकि एक ही डिजिट के ऊपर बार है, तो टेन से करते इधर हो गया टेन एक्स, इधर हो गया जीरो पॉइंट सिक्स बार, ठीक है, ये सेकंड है। तो अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे फर्स्ट को सेकंड में से, तो टेन एक्स में से एक्स माइनस करो नाइन एक्स, ठीक है, फिर जीरो पॉइंट सिक्स बार में से zero point zero six minus करेंगे तो ये क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। सो यहाँ पे जो नाइन है नीचे क्या हो जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा zero point six by ninety हो जाएगा। यहाँ पे कैसे हो गया नाइन्टी, ये पॉइंट हटा दिया है हमने यहाँ पे, ठीक है, पॉइंट हटा दिया, सिक्स बाई नाइन्टी हो गया, इसको कट करो टू बाई थर्टी, फिर से कट करो वन बाई फिफ्टीन, तो वन बाई फिफ्टीन मेरा क्या हो जाता है, आंसर आएगा, ठीक है।
वैसे आप इसको यहाँ पे भी छोड़ सकते हो zero point ninety but cut हो रहा है, इसको कट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है? हो जाएगा ये। ये हो गया ए पार्ट आगे देखो बी पार्ट बी पार्ट है आपके पास। Give example of two irrational numbers whose product is दो आपको एग्ज़ाम्पल देने दो इरेशनल नंबर जिनको अगर हम मल्टीप्लाई करें तो रेशनल मिले, और दूसरा दो इरेशनल नंबर जिनको मल्टीप्लाई करें तो इरेशनल मिले। तो देखो बी पार्ट सो यहाँ पे देखो, पहला क्या था, दो इरेशनल नंबर की मल्टीप्लाई करने पे रेशनल मिले। देखो रूट थ्री इरेशनल है, ये भी इरेशनल है, क्योंकि ट्वेंटी सेवन तो किसी का स्क्वायर होता नहीं है। तो twenty seven into three eighty one होता है, लेकिन एट्टी वन जो आंसर आया है वो नाइन का स्क्वायर है। ठीक है तो नाइन क्या है? रेशनल नंबर है। तो जब मैंने यहाँ पे हमें क्या, जो दो इरेशनल से हमें क्या मिला? रेशनल मिला। ठीक है, ये तो हो गया फ़र्स्ट पार्ट। फिर सेकंड पार्ट में उसने बोला था कि जो दो दो इरेशनल है ना, उनसे इरेशनल ही मिलना चाहिए। तो रूट टू और रूट थ्री दोनों इरेशनल है और इनसे रूट सिक्स मिलता है जो कि इरेशनल ही है। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा सेकेंड आंसर। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं सी पार्ट पे। नेक्स्ट है सी, रेशनलाइज द डिनोमिनेटर. आपको डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना है। डिनोमिनेटर को रेशनलाइज कैसे करते हैं? डिनोमिनेटर से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो। देखो कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, यहाँ पे इसको ऊपर नीचे रूट एट से मल्टीप्लाई कर दिया तो ऊपर आ गया eight, one multiply root eight, root eight नीचे, रूट एट और रूट एट क्या होता है, ये दो बार हो गया ना, स्क्वायर हो गया, स्क्वायर से रूट कट गया, एट बचेगा सिर्फ। ठीक है, तो एट को मैं लिख सकती हूँ two multiply two multiply two, two आ जाएगा बाहर, अंदर बचा अंडर रूट टू, तो टू से एट कट गया, क्या आ जाएगा आंसर हमारा root two by four. Rationalise का मतलब बस यही होता है कि नीचे डिनोमिनेटर में रूट नहीं आना चाहिए और डिनोमिनेटर से रूट हमने हटा दिया। ठीक है, तो ये हो जाता है हमारा सेवन्थ क्वेश्चन। तो ये सेवन क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में गिवन थी, इसमें हमने रिवीजन की है हमारी फर्स्ट सेकंड थर्ड वर्कशीट की जो हमारा फर्स्ट चैप्टर का है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.